तो अगर आपकी भी chemistry में हालात खराब हैं, chemistry में नंबर नहीं आ रहे हैं, समझ नहीं आ रहा है कैसे पढ़ना है, इंटरेस्ट नहीं डेवलप हो रहा, परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, बिल्कुल chemistry से मन ऊब चुका है, या आप ये सोच रहे हैं कि chemistry पढ़ना स्टार्ट तो करना है बट क्या कोई सही तरीका है, तो yes this video is definitely for you कि chemistry को कैसे स्टार्ट करें, what are the key points, किन चीज़ों को अवॉइड करना है, किन चीज़ों से आपकी chemistry की प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो सकती है और किन वजहों से लोगों की chemistry की प्रिपरेशन या chemistry की जो एक जर्नी है वो बड़ी दुखदाई होती है। ठीक है, तो chemistry का जो सफ़र है कई बार वो इंग्लिश, इंग्लिश का सफ़र बन जाता है <laughs> हिंदी से, तो आपका वो हिंदी से इंग्लिश का ना बने, वो हिंदी का सफ़र ही रहे, तो ये हम कैसे इंश्योर करेंगे। तो इवन अगर हम बात करें कि chemistry का, जिसमें मैंने टाइटल लिखा है कि जीरो टू हीरो, तो जीरो टू हीरो ये काफ़ी हद तक आप ऐसा बोल सकते हो कि मेरी खुद की जर्नी भी रही है, क्योंकि मुझे भी chemistry के बहुत अच्छे टीचर्स शुरुआत में जब मैंने अपनी 11th क्लास स्टार्ट की थी तो नहीं मिले थे। एंड सबसे इंटरेस्टिंग किस्सा आपको बताता हूँ, ठीक है, आई थिंक कुछ लोग शायद रिलेट कर पाएँ। जब 11th क्लास में chemistry में था तो 10th तक तो मेरे हालात ये थे कि मुझे आर्ट्स लेना था 11th में, ठीक है, सीरियसली मतलब बिल्कुल भी पढ़ने लिखने में कोई खास इंटरेस्ट नहीं था। 10th तक मुझे शाम को दो ढाई घंटा बैडमिंटन खेले, ठीक है, दोस्तों के साथ घूमे, फिर वापस आए, तो पढ़ाई से कोई दूर दूर तक रिश्ता नाता नहीं था। अब 11th में आके क्या हुआ कि सबको देखा कि सारे लोग साइंस पढ़ रहे हैं तो चलिए साइंस में एडमिशन ले लिया, समझ कुछ आए ना, ठीक है। और chemistry का जो चैप्टर था टीचर ने पढ़ाया और ऐसा लगा कि यार ये तो बड़ा छोटा चैप्टर, बड़ा आसान चैप्टर है, ये तो मतलब कुछ ही पेजेस में खत्म हो गया, है ना, मतलब काफी जल्दी टीचर ने खत्म कर दिया। घर जाके जब किताब उठाई, क्यों उठाई, क्योंकि टेस्ट था तो टेस्ट के लिए पढ़ना था। तब देखो कि भाई साहब ये तो, ये क्या मतलब टीचर ने पढ़ाए 10 पेज, ये तो यहाँ 50 पेज है। तो मतलब टीचर ने सिर्फ ऊपर ऊपर से करवा के मेन मेन पॉइंट्स करा के वो चैप्टर निपटा दिया। हमें लगा कि बड़ा आसान चैप्टर, पर जब खुद पढ़ने बैठे तो पता लगा बॉस यहाँ तो पूरी गंगा जमुना मतलब पूरी निकली बैठी है, यहाँ पे तो बहुत समय लगेगा और समझ कुछ आए ना। और उस समय जैसे आप पढ़ रहे हैं, थ्योरी पढ़ रहे हैं, ठीक है, नेक्स्ट पेज पे आप सामने लिखा कि एक क्वेश्चन है। अब एक सिंपल सा क्वेश्चन होगा, बेसिक सा, उसका सोल्यूशन भी साथ में दिया होगा, आंसर भी दिया होगा, तो तो सही है। पर अगर क्वेश्चन के आगे लिखा आईआईटी स्क्रीनिंग, आईआईटी मेंस, तो तो वो पेज ही पलट देना है, मतलब देखना ही नहीं, आईआईटी का पुराना क्वेश्चन है ये तो <laughs> देखना भी नहीं है उसको। तो chemistry में हालात बहुत गंदे थे, ठीक है। तो धीरे धीरे मैंने chemistry को कैसे इंप्रूव किया उसके बारे में भी आपको बताऊंगा मैं, और उसके बेसिस पे मैं कैसे आपको सजेस्ट करने वाला हूं, क्योंकि मैं काफ़ी सालों से chemistry पढ़ा रहा हूं और पढ़ाने का भी मेरा जो पूरा ये जर्नी रही ये इसीलिए रही क्योंकि मैंने खुद chemistry इतनी ज़्यादा पढ़ी और खुद पढ़ी बिना किसी गाइडेंस के पढ़ी, इसलिए मेरी chemistry काफ़ी स्ट्रांग हुई। तो उसी वजह से मेरा जो पढ़ाने का एक टेम्परामेंट, एक एप्टीट्यूड डेवलप हुआ कि chemistry में अच्छे तरीके से समझा सका, बिकॉज मैंने खुद वो प्रॉब्लम्स उन सारे टॉपिक्स में फेस की थी, तो मुझे आइडिया लग जाता था कि ये बच्चा कहाँ पर फंसेगा, कहाँ पर इसको समझने में दिक्कत होगी और वहां पर मुझे इस तरीके से समझाना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं discussion how to start chemistry. तो सबसे पहले अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है, अब तक अच्छा लग रहा है, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक शेयर कर देना अगर आपको एट द एंड अच्छा लगे। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं की इश्यूज। कौन से ऐसे इश्यूज है जिनकी वजह से chemistry में बच्चे को दिक्कत आती है, किसी को भी दिक्कत आती है। सबसे पहला पॉइंट होता है डेवलपिंग इंटरेस्ट। इंटरेस्ट डेवलप नहीं हो पाता है, और ऐसा क्यों नहीं होता है? देखो, कोई भी काम अगर आपने करना है और आपको उसमें इंटरेस्ट ही डेवलप नहीं हो रहा है तो कैसे होगा, वो हो ही नहीं पाएगा। ठीक है, आप chemistry पढ़ना चाह रहे हो पर किताब खोलते दो पेज के बाद आपको नींद आने लगती है, मन नहीं कर रहा, ठीक है, जबरदस्ती का उसको घसीट रहे हो, तो कुछ नहीं होने वाला। तो प्रेपरेशन तो छोड़ो, बोर्ड में हालत खराब हो जाएगी। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है कि इंटरेस्ट डेवलप करना है। यही समस्या सबसे ज्यादा लोगों के साथ आती है, इसी की वजह से वो chemistry छोड़ देते हैं या उसमें परफॉर्मेंस उनकी खराब हो जाती है। सेकंड पॉइंट, कई, कई बार ये होता है कि बच्चा अपनी तरफ से तो बहुत मोटिवेटेड है, बहुत इंटरेस्टेड है, chemistry उसको अच्छी भी लग रही है, उसकी नाइन टेंथ में भी chemistry अच्छी थी, बट कभी-कभी ऐसे टीचर आपको मिल जाते हैं जो क्लास में बेइज्जती कर देंगे। आपने कुछ पूछा और बोला बेटे तुम्हारे काम की चीज़ नहीं है, तुम्हारे को जो काम का है वो तो तुम्हें आता नहीं है, है ना, जो किताब में लिखा वो तो समझ आता नहीं है और ये फालतू चीज़ें पूछते रहते हो, तो डिस्करेज करते हैं। और इस, अ, फेज़ में कुछ बच्चे काफ़ी सेंसिटिव भी होते हैं, उनको ये चीज़ बुरी भी लगती है, तो आगे से वो चीज़ें पूछना ही बंद कर देते हैं और अल्टीमेटली उनको लगता है कि छोड़ो यार, क्या फालतू सब्जेक्ट है, पूछते हैं तो कुछ आंसर मिलता नहीं और जो लिखा है किताब में वो हमें समझ नहीं आता। तो टीचर्स की वजह से भी काफ़ी लोगों का इंटरेस्ट खराब होता है। मतलब मैं खुद उसमें से एक एग्जाम्पल हूँ। अगर मैंने सेल्फ स्टडी के थ्रू नहीं इंप्रूव किया होता तो जैसे मेरा मैथ बर्बाद हुआ है वैसे मेरी chemistry भी बर्बाद हो सकती थी। ठीक है, books do not provide answer that you need. किताबों में आपने देखा कि बहुत सारे सॉल्व एग्जाम्पल्स होते हैं, बात तो सही है, बहुत सारे सॉल्व एग्जाम्पल्स हैं, पर जरूरी नहीं कि वो सॉल्व एग्जाम्पल्स में जो आंसर्स हों वो वो आंसर हों जो आप ढूंढ रहे थे, है ना। कभी कभार हम सोचते हैं ऐसा क्यों नहीं हुआ, वैसा क्यों नहीं हुआ, ऐसे आंसर्स बुक्स प्रोवाइड नहीं करती। They are very very focused towards competitive preparation. या प्रीवियस ईयर में सीबीएसई ने क्या क्वेश्चन पूछे हैं, ऐसा ऐसा, है ना, वो फंडामेंटल्स को क्लियर करने वाले क्वेश्चंस पोज नहीं करते और उनके आंसर्स प्रोवाइड नहीं करते। तो इसलिए भी ऐसा लगता है कि यार बुक्स जो है ना, इनको पढ़ने का मन नहीं कर रहा है क्योंकि कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। जहां डाउट था उस चीज का आंसर कहीं लिखा ही नहीं है, डायरेक्टली इसका फॉर्मूला लिख दिया है या फिर इसका डेफिनेशन लिख दी है, इसको ऐसा लॉ बोलते हैं, ऐसा लॉ बोलते हैं, उसके बाद तीन चार सॉल्ड एग्जाम्पल दे दिए। तो बुक्स का जो स्ट्रक्चर है वो बड़ा इंटरेस्टिंग नहीं है। देन कैलकुलेशंस। अब सबसे पहले अगर आप इलेवंथ में chemistry स्टार्ट करेंगे तो आपका पाला पड़ेगा फिजिकल chemistry से, और फिजिकल chemistry में काफी कैलकुलेशंस इन्वॉल्व होती हैं। अच्छे क्वेश्चंस करने लगोगे तो कैलकुलेशन थोड़ी और टिपिकल हो जाएंगी। तो काफी बच्चे यहाँ पर कैलकुलेशन में सफर करते हैं क्योंकि आइडिया नहीं था कि टेंथ तक हमने अलग तरीके का मैथ पढ़ा था, ऐसा कैलकुलेटिव इस तरह की डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन टाइप की चीजें नहीं पढ़ी थी, एरिया ग्राफ्स एंड ऑल वो सारी चीजें। तो यहां पर भी ये चीज आपको स्लो कर देगी, टीचर जल्दी जल्दी आगे निकल जाएगा और आप उस स्पीड को मैच नहीं कर पाओगे, तो you will start losing pace with the class. तो धीरे धीरे क्लास आगे बढ़ती जाएगी और आप पुराने टॉपिक्स में फंसे रह जाएंगे, जिससे आपका बैकलॉग क्रिएट होता है और जिससे कि स्ट्रेस, एंजाइटी और लॉस इन कॉन्फिडेंस आता है। ठीक है, तो ये की इश्यूज हैं। तो हम इन इश्यूज से कैसे बचें? तो सबसे पहला पॉइंट ये देखते हैं कि बॉस इंटरेस्ट कैसे डेवलप करें। ठीक है, तो देखिए सॉल्यूशंस की बात करते हैं। तो सबसे पहले आप एक चीज समझिए, what is the flow of the subject.
किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ना है तो पहले देखो ना या उसका स्ट्रक्चर क्या है। इलेवेंथ में अगर आप chemistry की बात करें तो स्टार्ट होती है कहानी मोल कॉन्सेप्ट से, फिर एटॉमिक स्ट्रक्चर, मतलब एटम क्या है, एटम की स्ट्रक्चर कैसे हुआ, उसके अंदर क्या क्या है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, उनसे प्रॉपर्टीज, क्या क्या थ्योरीज आई एटॉमिक स्ट्रक्चर को लेके, उन सारी डेवलपमेंट्स की कहानी है। फिर उसके बाद आता है आपका पीरियोडिक टेबल। पीरियोडिक टेबल के अंदर के ट्रेंड्स क्या हैं प्रॉपर्टीज के, लेफ्ट टू राइट जाने पे, टॉप टू बॉटम जाने पे, फिर केमिकल बॉन्डिंग आता है, फिर उसके बाद स्टेट्स ऑफ मैटर तो अब हटा दिया गया है, फिर थर्मोडायनेमिक्स आएगा, फिजिकल इक्विलिब्रियम, ठीक है, sorry chemical equilibrium and then ionic equilibrium. तो ये स्टार्टिंग है आपके फिजिकल chemistry के ही मोस्टली चैप्टर्स हैं। ऑर्गेनिक का फिर एक अलग ही फ्लो है और जब स्टार्ट होगी तब उसके बारे में आप आराम से देख सकते हो, वो एक ही फ्लो में चलती पूरी ऑर्गेनिक, मतलब सारा कनेक्टेड है। फिजिकल chemistry के चैप्टर्स उतने कनेक्टेड नहीं हैं, मतलब मोल कॉन्सेप्ट तुम्हें अगर नहीं समझ आया तो कोई बात नहीं, एटॉमिक स्ट्रक्चर अच्छे से समझ आ सकता है, वो उनके बीच में कोई रिश्ता नहीं है कि एक नहीं आया तो दूसरा नहीं आएगा, है ना। They are kind of independent, ठीक है, टोटली इंडिपेंडेंट तो मैं नहीं बोलूंगा, पर काफी हद तक एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होते हैं। At the stage of eleventh and twelfth की जो आप chemistry पढ़ रहे हो उस स्टेज पे चैप्टर्स बहुत इंटर रिलेटेड फील नहीं होते। हायर लेवल पे जाओगे तो चीजें काफी ज्यादा इंटर रिलेटेड मिलती हैं, लगती हैं और समझ भी आता है, पर इस लेवल पे नहीं लगता, ठीक है। तो आपको फ्लो समझना है कि बॉस हमें स्टार्टिंग में फिजिकल chemistry देखनी है और फिजिकल chemistry में हमारी कैलकुलेशन वाला पार्ट अच्छा होना चाहिए क्योंकि हमें न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं, कॉन्सेप्ट समझने हैं और कैलकुलेशन करनी ही पड़ेगी, ठीक है। Second is strengthen the basic math. तो बेसिक मैथ में क्या है, अब आपके स्कूल में पढ़ाया गया नहीं पढ़ाया गया I do not know, but अगर आप यूट्यूब पे देखेंगे तो आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे टीचर्स के लेक्चर मिल जाएंगे बेसिक मैथ में, जहां पर आपको ग्राफ्स, ग्राफ को कैसे एनालाइज करना है, ठीक है, स्ट्रेट लाइन के कर्व के साथ उसको कैसे रिलेट करना है किसी भी इक्वेशन को, then differentiation, integration and calculations, जल्दी से किसी भी कैलकुलेशन को स्पीड अप कैसे करना है। अगर आपको चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन पे टिक करना है तो जरूरी नहीं आप बिल्कुल डेसिमल पॉइंट तक उसको सही से कैलकुलेट करो, है ना। तो कैलकुलेशन को, डिवीजन को, मल्टीप्लिकेशन को कैसे स्पीड अप करना है, इसके ऊपर थोड़ी सी प्रैक्टिस करिए, एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करिए इसके ऊपर। Then deep dive into the topic. अब जैसे कि बात करते हैं मोल कॉन्सेप्ट, बेटा पहला चैप्टर मोल कॉन्सेप्ट और बहुत ही ड्राई टॉपिक है, क्योंकि मोल कॉन्सेप्ट में बहुत ज्यादा कॉन्सेप्चुअल डिटेल डेवलप करने में समय लगता है। आप बुक्स में पढ़ोगे आपको सीधा लॉ मिलेगा, फॉर्मूला मिलेगा और उसके ऊपर चार क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। बहुत कम टीचर्स हैं जो उसको कॉन्सेप्चुअल तरीके से समझाएंगे और आप में वो इंटरेस्ट डेवलप करेंगे। तो हेल्प के लिए आप मेरे डेफिनेटली लेक्चर देख सकते हो Canvas Classes के ऊपर, या किसी भी चैप्टर के आगे Canvas Classes या paaras thakur लिख के सर्च कर लोगे तो होपफुली मेरे लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे, तो काफी आपको मदद मिलेगी, ठीक है। तो डीप डाइव का मतलब क्या है, जब भी कोई टॉपिक आपको इंटरेस्टिंग ना लगे उसके बारे में जरूरत से ज्यादा पढ़ो, कैसे? उसके बारे में ऑनलाइन सर्च करो, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर आप एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं और आप इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी कैथोड रे ट्यूब के बारे में पढ़ रहे हो, तो पढ़ो कैथोड रे ट्यूब के बारे में क्या है, डिस्चार्ज ट्यूब के एक्सपेरिमेंट कैसे स्टार्ट हुए, क्रुक्स, क्रुक्स ट्यूब की थी, है ना, उसके बारे में पढ़ो, उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। जितना इलेबोरेट तरीके से आप पढ़ोगे आपको ना पूरी कहानी मिलेगी, कहानी मिलेगी तो चीजें इंटरेस्टिंग लगेंगी। अच्छा पहले ऐसा हुआ, फिर ये चीज नहीं पता लगी उनको, फिर उन्होंने ये किया था, अच्छा फिर जाके ये चीज पता लगी। Okay, when you understand the flow of the development of research तो मजा आता है। मजा फिर आता है, फिर आप उस चीज को अपने दोस्तों को बताते हो, यार मैंने पढ़ा उसमें तो पहले ये हुआ था, ये हुआ था। फिर जब आप बताते हो तो बड़ा अलग ही कॉन्फिडेंस यार कि हमें तो बहुत कुछ पता है, है ना। तो वो एक्सप्लेन करने में और भी मजा आता है अपने दोस्तों के सामने। या टीचर ने कुछ पूछ लिया तो आप बड़ा एलेबोरेट तरीके से एक्सप्लेन कर रहे हो और क्लास में सभी की नज़र तुम्हारे पे, क्या बात है बेटा, मतलब बड़ा पढ़ के आए हो तुम, है ना। तो एक अलग कॉन्फिडेंस उससे आता है। तो किसी भी टॉपिक में एक इंटरेस्ट नहीं है तो किताब से बाहर जाके रेफरेंस बुक से, इंटरनेट के सोर्सेज से, विकीपीडिया से उसके बारे में ज़्यादा पढ़ने के बारे में सोचिए एंड उसके बारे में रिसर्च करिए, ऐसा क्यों हुआ। जैसे मैं कभी-कभी इंटरव्यू जब chemistry के लेता हूँ तो मैं पूछता हूँ लोगों से रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट के बारे में कि बॉस अल्फा रेज ही क्यों यूज़ की, गोल्ड प्लेट ही क्यों यूज़ की, गोल्ड फॉइल क्यों यूज़ की, वहाँ पे एल्यूमिनियम कर लेते हैं, सस्ती थी। तो ऐसा नहीं कि एल्यूमिनियम नहीं की थी, की थी उन्होंने यूज, उन्होंने टिन, एल्यूमिनियम, बहुत सारे मेटल्स की फॉइल्स यूज की, गोल्ड के साथ सबसे अच्छे रिजल्ट्स उनको मिले, इसलिए हम गोल्ड के बारे में पढ़ते हैं। ऐसा नहीं था कि उनको सपना है कि डायरेक्टली गोल्ड फॉइल यूज करनी है। ओके, सोचो ऐसा क्यों किया, वैसा क्यों किया। क्लास का टीचर आंसर नहीं देगा तो इंटरनेट पे जाके सोचो, ठीक है। तो डिबेट करो, डिस्कस करो और पढ़ाओ। जितना पढ़ेंगे किसी टॉपिक के बारे में और अपने दोस्तों को, क्लासमेट्स को उसके बारे में बताएँगे in a way of teaching them, है ना। डिस्कशन होता है ना कि अगर आपको टॉपिक अच्छा आता है और आप सामने वाले को समझा देते हो, उससे आपके फंडामेंटल्स क्लियर होते हैं, उससे इंटरेस्ट डेवलप होता है। That is how I develop interest. मैं अपने क्लास में काफ़ी डिस्कशन करता था अपने दोस्तों को, कोई टॉपिक अगर मुझे आता है उनको नहीं आता तो मैं समझाता था, तो वहीं से मेरी टीचिंग की मेरा इंटरेस्ट भी डेवलप हुआ। And don't look for quick answers. आजकल टाइम ऐसा आ गया, एवरीबॉडी is like कि क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ, फोटो खींचो, ऐप के ऊपर डालो और आंसर। बॉस वो काम नहीं करेगा। तुम जो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो वो एग्जैक्टली क्वेश्चन पेपर में नहीं आने वाला है, ठीक है। तो उसका आंसर मिल भी गया तो कोई फायदा नहीं है। आंसर निकालना इंपॉर्टेंट नहीं है, आंसर निकालने का प्रोसेस क्या है वो एक बार समझ आ गया तो अलग-अलग तरीके के क्वेश्चन सॉल्व हो जाएँगे। पर अगर आंसर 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 करते रहोगे ना तो हर एक एक क्वेश्चन जो तुमने पढ़ा है बस वही तुम्हें समझ आया, और अगले दिन अगर सेम क्वेश्चन तुम्हारे को दे दिया जाए फिर तुम कंफ्यूज हो जाओगे कैसे करना था, ठीक है। तो कभी भी जल्दी से सॉल्यूशन निकालने की कोशिश मत करो कि बुक के पीछे उसका सॉल्यूशन देख लिया, इंटरनेट के ऊपर ढूंढ के सॉल्यूशन देख लिया। बहुत सारे इंटरनेट के ऊपर जो वीडियो सॉल्यूशंस आपको मिलेंगे वो गलत तरीके से एक्सप्लेन्ड हैं, जिससे बच्चे के कॉन्सेप्ट डिस्टॉर्ट हो जाते हैं कि यार किताब में तो कुछ और लिखा था, ये तो कुछ और तरीके से आंसर निकाल गए। फिर सोचता है कि शायद ये ऐसा होता हो, है ना, तो वो अपने कॉन्सेप्ट को बिगाड़ लेता है उस सॉल्यूशन को देख के। वो कभी मत करो, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ वीडियो सॉल्यूशन जो इंटरनेट के ऊपर है वो बहुत ही बहुत ही बेसिक लेवल के नॉलेज वाले लोगों ने बनाए हैं। कई तो बेचारे बच्चे ही हैं, स्कूल स्टूडेंट्स ही हैं कॉलेजेस के, ठीक है, आता है क्वेश्चन सॉल्व करना तो लगा दिया, बट कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं उस लेवल की, ठीक है, कि वो सही से एक्सप्लेन करने के कैपेबल हों। इसीलिए बहुत सारे वीडियो सॉल्यूशन के जो पोर्टल्स हैं, प्लेटफॉर्म्स हैं, उनमें थोड़ा सा सावधानी जरूर बरतें। इवन बुक्स में बहुत सारे एरर्स हैं, गलत तरीके से चीज़ों को एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। तो इसलिए क्विक आंसर्स के चक्कर में ना पड़े, जितना रिसर्च करके आप आंसर निकालेंगे चीज़ों का, समय तो लगेगा बट मजा उतना आएगा। और एक चीज के आंसर निकालने में जितनी रिसर्च होती है, आपको 50 नई चीजें पता लगती हैं और उसी से सब्जेक्ट इंप्रूव होता है। उस क्वेश्चन का आंसर निकालने से सब्जेक्ट इंप्रूव नहीं होता, उसका आंसर निकालने के चक्कर में जो तुमने 4-5 चीजें एक्स्ट्रा पढ़ ली ना, उससे आपको क्लैरिटी आती है। एंड रेफर गुड बुक्स, ठीक है। गुड बुक्स का क्या मैं आपको बोलूं, जैसे ncert तो आप पढ़ते हो, ncert बहुत सारे टीचर्स सही तरीके से नहीं भी पढ़ाते हैं जिस तरीके से पढ़ाई जानी चाहिए। It's a very concise book, उसको बहुत अच्छे से एलेबोरेट करना आना चाहिए। तो आप एक काम कर सकते हो, अगर आपके पास अच्छी बुक्स हैं तो बहुत अच्छी बात है। रेफरेंस बुक्स के बारे में मैंने एक वीडियो बनाया भी था, एक आध रेफरेंस बुक होनी चाहिए। जैसे फिजिकल chemistry की मैं बात करूं तो आप, अ, सेंगेज की ले लीजिए, कोई फॉरेन ऑथर वाली, लोकल नहीं बोल रहा हूं मैं, इंडियन ऑथर वाली नहीं बोल रहा हूं बिल्कुल भी, सेंगेज की फॉरेन ऑथर वाली ले लीजिए, ठीक है, उसका नाम मुझे भी याद नहीं आ रहा। देन एक मैकमरी एंड फे है, तो बहुत प्यारी यूनिवर्सिटी chemistry है, ठीक है, ब्रूस महान की, वो भी बहुत प्यारी है। Atkins and all advance level पे मत जाना। Chemistry 3 by Oxford University Press, वो भी बहुत प्यारी बुक है, है ना। तो एक ऐसी अच्छी सी किताब दुकान में जाके देख के पन्ने पलट के अच्छी लगे तो ले लो, ठीक है। तो अच्छी बुक्स रेफर करो। और अगर आप, अ, Canvas Classes के ऊपर वीडियो लेक्चर देखोगे तो मैंने बहुत सारी बुक्स रेफर करके बहुत अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन करके टॉपिक्स कवर किए हैं, तो आपको डिफरेंस लगेगा और आपका सब्जेक्ट में इंटरेस्ट डेवलप होगा, ठीक है। तो शुरुआत में स्लो है प्रोसेस डेफिनेटली, तो ऐसा मत सोचना कि शुरुआत में एकदम से चीज़ें समझ आने लगेंगी, समय लगेगा, पर शुरुआत के दिनों में आपको ज़्यादा टाइम स्पेंड करना है सब्जेक्ट को इंप्रूव करने में, क्योंकि शुरुआत में मोमेंटम बिल्ड करने में टाइम लगता है। और अगर उस समय आपने हार मान ली तो क्लास आगे निकल जाएगी, आप पीछे रह जाएंगे, बैकलॉग आ जाएगा। तो शुरुआत में एक्स्ट्रा एफर्ट लगाना पड़ेगा, एक्स्ट्रा टाइम देना पड़ेगा, ठीक है, ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। और एक बार आपने मोमेंटम पकड़ लिया सब्जेक्ट में तो आप इतना फास्ट धीरे-धीरे हो जाओगे कि आप सब्जेक्ट में क्लास से भी आगे पहुंच जाओगे, ठीक है, बट उसके लिए समय लगेगा। एंड गलती से भी ये मत सोचना इसको बाद में कर लूंगा, आपका सिलेबस इतना ज़्यादा वास्ट है, इतना ज़्यादा डीप है कि आपको बाद में करने का मौका नहीं मिलेगा और आपके वो टॉपिक छूट जाएंगे और आपका बैकलॉग आ जाएगा, ठीक है। तो हर टॉपिक को क्लास के साथ-साथ सेम मोमेंटम से कवर करते चलें और इंटरनेट के ऊपर अच्छे रिसोर्सेज हैं उनको रेफर करिए, नोट्स बनाइए। नोट्स बनाएंगे तभी आपको बाद में रिवीजन करने में हेल्प होगी। एक चैप्टर मान लीजिए 100 पन्नों का है, है ना, 100 पेजेस का चैप्टर है बुक में। अब आपको बार-बार वो 100 पेजेस तो नहीं पढ़ने वाले ना उसको रिवाइज करने के लिए, बट अगर आपने उसको 6 से 8 या 10-12 पेजेस में समराइज कर रखा है अपने नोट्स में, उन नोट्स को पढ़ के आप बहुत जल्दी से रिवाइज कर पाओगे। और नोट्स में आपने वही चीज लिखी होती है जो आपको इंपॉर्टेंट लगी थी। तो हर एक के नोट्स हर एक के काम के नहीं होते हैं। जैसे कभी कभी बच्चे मुझे बोलते हैं सर अपने नोट्स शेयर करो। अरे मैंने जो नोट्स लिखे हैं वो मेरे अकॉर्डिंग, मैंने क्या पढ़ा है, मुझे क्या आता है क्या नहीं आता, कहाँ मुझे लग रहा है कि मैं वीक हूँ, कहाँ मैं लग रहा है मैं स्ट्रांग हूँ, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने अलग स्ट्रक्चर रहेगा मेरे नोट्स का। तो हर एक बच्चे के नोट्स का स्ट्रक्चर अलग होता है, तो दूसरों के नोट्स कॉपी करने के बजाय अपने नोट्स बनाना स्टार्ट करें, राइट। तो आई होप कि मैंने आपको आइडिया दे दिया क्लास इलेवंथ में chemistry कैसे स्टार्ट करनी, फिजिकल chemistry स्टार्टिंग है, मैथमेटिकल फंडामेंटल्स बिल्ड करिए और डीप डाइव, ठीक है। उसके बाद ऑर्गेनिक कैसे स्ट्रेंथन करनी है उसके बारे में हम अलग से एक, अ, बाद में वीडियो के बारे में बात करेंगे, आपको वीडियो मिल भी जाएंगी जहां पर मैंने बात की कि ऑर्गेनिक को कैसे स्ट्रेंथन किया जाता है, राइट। तो got it, how to start chemistry. चलिए, अगर इसके बाद भी अगर आपके माइंड में कोई भी शंका है, कोई भी डाउट्स हैं, feel free to ask them in the comment section. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा कि किसी और की भी इससे मदद हो सकती है तो ही शेयर करिए इसको, ठीक है। चलिए, have a wonderful day, bye.